हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों। क्या 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड राज्य की स्थापना के साथ बनी उत्तराखंड राज्य की स्थायी हाईकोर्ट नैनीताल शहर से कहीं अन्यत्र शिफ्ट हो जाएगी? क्या है आपकी राय? क्या हाईकोर्ट नैनीताल शहर से शिफ्ट होनी चाहिए या फिर नहीं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, क्योंकि जल्द ही आपको भी इस मुद्दे पर अपनी राय रखने का मौका मिलने वाला है। ऐसा मैं नहीं बल्कि ऑनरेबल हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच द्वारा पारित आदेश कह रहा है। क्या है पूरा मामला जानते हैं आज की इस वीडियो में। अगर आप भी उत्तराखंड से हैं तो यह वीडियो आपके लिए खास होने वाली है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों ऑनरेबल हाईकोर्ट shifting का यह मामला 8 मई 2024 को एक मामले की सुनवाई के दौरान सामने आया, जिसमें ऑनरेबल हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच IDPL के मामले में सुनवाई कर रही थी, जिसमें हाईकोर्ट ने व्यापक जनहित को आधार मानकर नैनीताल से हाईकोर्ट को शिफ्ट किया जाना आवश्यक बताया है। कोर्ट ने राज्य के मुख्य सचिव से एक माह के भीतर हाईकोर्ट के लिए उचित स्थान बताने को कहा गया है। साथ ही रजिस्ट्रार जनरल हाईकोर्ट को निर्देश दिए गए हैं कि वे एक पोर्टल बनाए जिसमें अधिवक्ताओं व जन सामान्य से सुझाव लिए जाएंगे कि वे नैनीताल से हाईकोर्ट शिफ्ट करने के पक्ष में है या फिर नहीं। आदेश में कहा गया है कि गौलापार में जहां हाईकोर्ट के लिए जगह चिन्हित की है, वहां पिछहत्तर फीसदी वन भूमि है और घना जंगल है। वहां पेड़ काटने के बाद हाईकोर्ट की स्थापना उचित नहीं है। हाईकोर्ट इसके पक्ष में नहीं थी। साथ ही हाईकोर्ट ने कहा कि नैनीताल में वादकारियों और युवा वकीलों को होने वाली कठिनाइयों, चिकित्सा सुविधाओं और कनेक्टिविटी की कमी के अलावा कोर्ट में पिछहत्तर प्रतिशत से अधिक मामलों में राज्य सरकार के पक्षकार होने और अधिकारियों, कर्मचारियों के नैनीताल हाईकोर्ट आने में टीए व डीए में होने वाले खर्च को देखते हुए उच्च न्यायालय को नैनीताल से स्थानांतरित करना आवश्यक है। 8 मई 2024 को IDPL ऋषिकेश से जुड़े एक मामले की सुनवाई के दौरान मुख्य सचिव उत्तराखंड राधा रतूड़ी व मुख्यमंत्री के प्रमुख सचिव आर के सुधांशु बीसी के माध्यम से ऑनरेबल हाईकोर्ट में उपस्थित आए, जिन्हें ऑनरेबल हाईकोर्ट द्वारा नैनीताल से कोर्ट शिफ्ट करने की सूचना दी थी और उसी दिन दोपहर बाद honourable high court bar association व अधिवक्ताओं का पक्ष भी सुना गया। उपरोक्त तथ्यों और परिस्थितियों को देखते हुए ऑनरेबल हाईकोर्ट को नैनीताल से स्थानांतरित करने के लिए मुद्दे को शीघ्र निपटाने के लिए ऑनरेबल हाईकोर्ट ने एक प्रक्रिया तैयार की है, जिसमें बिंदुओं के माध्यम से दिशा निर्देश जारी किए हैं, जो इस प्रकार से हैं। बिंदु ए, मुख्य सचिव उत्तराखंड सरकार को उच्च न्यायालय की स्थापना के लिए न्यायाधीशों, न्यायिक अधिकारियों, कर्मचारियों, कोर्ट रूम, कॉन्फ्रेंसिंग हॉल, कम से कम सात हजार वकीलों के लिए चैम्बर, कैंटीन, पार्किंग स्थल आदि के लिए सबसे उपयुक्त भूमि का पता लगाने का निर्देश दिया जाता है।
और उस क्षेत्र में अच्छी चिकित्सा सुविधाएं और अच्छी कनेक्टिविटी होनी चाहिए। यह पूरी कवायद मुख्य सचिव द्वारा एक महीने के भीतर पूरी की जाएगी और मुख्य सचिव 7 जून 2024 तक इस न्यायालय को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। बिंदु नंबर बी, चूंकि प्रैक्टिस करने वाले वकीलों की राय भी बहुत आवश्यक है, इसलिए इस न्यायालय के रजिस्ट्रार जनरल को 14 मई 2024 तक एक पोर्टल खोलने का निर्देश दिया जाता है और वकील अपनी नामांकन संख्या, तारीख और हस्ताक्षर का संकेत देकर उच्च न्यायालय के स्थानांतरण के लिए इच्छुक होने पर हाँ और यदि वे इच्छुक नहीं है तो नहीं चुनकर अपना विकल्प देने के लिए स्वतंत्र हैं। वे 31 मई 2024 तक अपने विकल्प का प्रयोग करेंगे और यह तिथि बढ़ाई नहीं जाएगी। बिंदु नंबर सी, आम जनता की राय भी बहुत आवश्यक है क्योंकि इस राज्य में 13 जिले हैं और वादकारी राज्य के हर हिस्से से आते हैं, जिसमें ऊंचाई पर स्थित बहुत दूर दराज के पहाड़ी इलाके भी शामिल हैं। इसलिए ऐसे वादकारियों या व्यक्ति भी उसी तरीके से अपनी राय दे सकते हैं, यानी अगर वे स्थानांतरण के पक्ष में हैं तो वे हाँ कहें और अगर वे इच्छुक नहीं है तो वे नहीं कहें। ऐसे व्यक्ति को अपना आधार कार्ड नंबर और तारीख भी बतानी चाहिए और इस विकल्प को चुनने की अंतिम तिथि 31 मई 2024 होगी और यह तिथि बढ़ाई नहीं जाएगी। बिंदु नंबर डी के अनुसार यह राय निश्चित रूप से 31 मई 2024 तक उच्च न्यायालय की आधिकारिक वेबसाइट पर प्रस्तुत की जाएगी और इस प्रयोजन के लिए कोई और समय नहीं दिया जाएगा। इस उच्च न्यायालय के रजिस्ट्रार जनरल को निर्देश दिया जाता है कि वह गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्रों सहित उत्तराखंड राज्य के पूरे क्षेत्र में व्यापक प्रसार वाले दो स्थानीय समाचार पत्रों हिंदी और अंग्रेजी यानी Dainik Jagran, Amar Ujala, Times of India और हिंदुस्तान टाइम्स में 14 मई 2024 तक सार्वजनिक सूचना जारी करे ताकि 31 मई 2024 की अंतिम तिथि को या उससे पहले विकल्पों को चुना जा सके। बिंदु संख्या ई, उच्च न्यायालय बार एसोसिएशन भी उच्च न्यायालय को स्थानांतरित करने के लिए भूमि का सुझाव दे सकता है। और बिंदु नंबर एफ, उत्तराखंड उच्च न्यायालय के रजिस्ट्रार जनरल, प्रमुख सचिव विधायी और संसदीय कार्य उत्तराखंड राज्य और प्रमुख सचिव गृह उत्तराखंड राज्य, दो वरिष्ठ अधिवक्ता उत्तराखंड राज्य बार काउंसिल के एक सदस्य को इसके अध्यक्ष द्वारा नामित और बार काउंसिल ऑफ इंडिया के एक सदस्य को इसके अध्यक्ष द्वारा नामित करके एक समिति का गठन किया जा रहा है। इस समिति की अध्यक्षता उत्तराखंड उच्च न्यायालय के रजिस्ट्रार जनरल करेंगे। यह समिति राय पर विचार करने के बाद 7 जून 2024 तक एक सीलबंद लिफाफे में अपनी रिपोर्ट इस न्यायालय को सौंपेगी। इसके बाद उच्च न्यायालय की स्थापना के लिए उपयुक्त भूमि के बारे में सरकार की सिफारिश और विकल्पों के परिणाम मुख्य न्यायाधीश के समक्ष रखे जाएंगे। इस मामले में सभी की राय और सभी रिपोर्ट्स कोर्ट में दाखिल होने के बाद मामले में अगली सुनवाई 25 जून 2024 को होनी है।
जिसके बाद कोर्ट अपना फाइनल जजमेंट सुना सकती है कि हाई कोर्ट नैनीताल में रहेगी या फिर अन्यत्र शिफ्ट हो जाएगी और वह अन्यत्र जगह कहाँ होगी, यह भी तभी पता लगेगा। दोस्तों, आप भी अपनी राय इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। वैसे 14 मई 2024 के बाद आपको यह मौका मिलने वाला है कि हाई कोर्ट नैनीताल से शिफ्ट होनी चाहिए या फिर नहीं। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अपडेट लेकर। तब तक स्वस्थ और सुरक्षित रहें। Have a great day.